नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी अपनी रैलियों के दौरान मोदी सरकार के ऊपर बड़े उद्योगपतियों को समर्थन देने की बात करते नजर आते हैं। हर मंच पर वो अंबानी अडानी का नाम लेकर मोदी सरकार को घेरने की कोशिश करते हैं। हर मंच पर एक राग अलापते हैं कि मोदी सरकार गरीबों का पैसा लेकर अमीरों की जेब भर रही है। इसके अलावा राहुल गांधी देश की अर्थव्यवस्था की बिगड़ती हालात के ऊपर बात करते हैं, बैंकिंग सेक्टर के धाराशायी होने की बात करते हैं। वो लगातार इस बात को भी उठाते रहे हैं कि पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के समय अर्थव्यवस्था आज से बहुत बेहतर स्थिति में थी। वो इसकी बेहतरी की डींगे हाँकते हैं, लगातार ये बात करते हैं कि अर्थव्यवस्था चौपट हो गई है। लेकिन राहुल गांधी शायद यह भूल गए हैं कि वर्तमान स्थितियों के लिए इतिहास की कुछ गलतियां जिम्मेदार होती है और ये जिम्मेदारी वर्तमान में हो रही घटनाओं से बड़ी होती है। यूपीए सरकार के समय कई घोटाले हुए और वो घोटाले किसी से छुपे हुए नहीं हैं। इसकी हमेशा चर्चा होती रहती है कि उस समय क्या हुआ था। 2G spectrum घोटाले से लेकर कोयला घोटाले तक उन्हीं की सरकार के दौरान हुआ। मनमोहन सिंह मूक दर्शक बनके देख रहे थे। अब फिर से हर दिन कुछ ऐसे घोटाले सामने आ रहे हैं जिसका कनेक्शन कहीं न कहीं यूपीए सरकार से है और इन घोटालों ने धीरे धीरे पूरी बैंकिंग सेक्टर को, पूरी अर्थव्यवस्था को तबाह कर दिया है। उस समय जो गलतियां इन लोगों ने की है, जो घोटाले किए हैं, उसका परिणाम अब धीरे धीरे सामने आ रहा है और ऐसा बताया जा रहा है कि ये सारी घटनाएं अभी की है। ऐसा ही एक घोटाला सामने आया है जम्मू एंड कश्मीर बैंक का। यूपीए के समय इस पूरे घोटाले की साजिश रची गई और जम्मू एंड कश्मीर बैंक ने एक कंपनी को लाभ पहुंचाने के लिए सारे नियम कानून को ताक पर रख दिया, किसी प्रोसीजर का पालन नहीं किया, बस धड़ाधड़ लोन दे दिया और जिसके कारण इस बैंक को करीब 1100 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। दरअसल जम्मू एंड कश्मीर बैंक के बारे में ये सारी जानकारी J&K anti corruption bureau ने दी है।
उन्होंने इसके लिए एक प्राथमिकी दर्ज की है और बताया है कि किस तरह से 1100 करोड़ रुपए का घोटाला हुआ और उस घोटाले में कौन-कौन लोग शामिल थे। हालांकि जम्मू एंड कश्मीर बैंक के पूर्व चेयरमैन Mushtaq Ahmad Sheikh और rice export India agro limited के चेयरमैन Sanjay Jhunjhunwala सहित 22 लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। लेकिन अभी इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि इस घोटाले के तार कई बड़े बड़े लोगों तक जुड़े हुए हो सकते हैं, क्योंकि उस समय सरकार UPA की ही थी और उस समय कई लोग इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं। इस घोटाले की शुरुआत एक फर्जी दस्तावेज के आधार पर लिए गए एक लोन से हुई थी। Jammu & Kashmir bank ने राइस एक्सपोर्ट इंडिया लिमिटेड यानी REI agro limited को करीब 800 करोड़ रुपए का लोन दिया था। 800 करोड़ रुपए का, यह कोई मामूली रकम नहीं है। 800 करोड़ रुपए का लोन देने से पहले इसकी जांच की जाती है, देखा जाता है कि कंपनी को इतना लोन दिया जाना चाहिए या नहीं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया गया। अगर सामान्य लोग 1-2 लाख का लोन लेने जाते हैं तो बैंक वाले उससे कई तरह के दस्तावेज की मांग करते हैं। एक मामूली लोन के लिए बैंक का चक्कर काटते काटते आपके जूते घिस जाएंगे, लेकिन बैंक ने 800 करोड़ रुपए का लोन ऐसे दे दिया जैसे 2-4 हजार रुपये बांटना हो। इसके लिए कंपनी ने न तो दस्तावेजों की जांच की और न ही बैंक ने इसके बारे में पूरी जानकारी इकट्ठा की कि इस बैंक को पैसा देना चाहिए या नहीं। कंपनी ने एक फर्जी दस्तावेज जमा किए और उसका लोन पास हो गया। और अब जब इसकी जांच हो रही है तो उसके एक एक परत सामने आ रहे हैं। ACB ने प्राथमिक जांच के आधार पर बताया कि REI agro limited एक फर्जी दस्तावेज तैयार किया और जम्मू एंड कश्मीर बैंक से लोन लेने के लिए वो अप्लाई किया। ये दस्तावेज क्या थे? ये दस्तावेज थे किसानों को एडवांस में पैसे देने का। वो किसानों को एडवांस में पैसा देना चाहती थी ताकि फसल खरीद सके और उसके लिए उसे लोन चाहिए था।
तो ACB के अनुसार कंपनी के इस दस्तावेज के आधार पर जम्मू एंड कश्मीर बैंक के मुंबई के महिम ब्रांच से 550 करोड़ रुपया लोन दिया गया। मुंबई के इस ब्रांच से 550 करोड़ का लोन लेने के साथ साथ कंपनी ने बैंक के दिल्ली की एक शाखा से भी बड़ा लोन लिया और ये लोन था लगभग 140 करोड़ का। इसलिए ACB ने दोनों जगह पर मुंबई, दिल्ली स्थित इनके कार्यालयों पर छापेमारी की है और दिल्ली के वसंत विहार शाखा से जो कंपनी ने लोन लिया था उसके लिए यहाँ के उसके ऑफिस पर भी छापेमारी की गई है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि कंपनी ने जिस तरह फर्जी दस्तावेज के आधार पर बैंक से लोन लिया, उससे स्पष्ट हो जाता है कि अगर बैंक ने थोड़ी सी भी सावधानी बरती होती, थोड़ी सतर्कता बरती होती, तो आसानी से उसे पता चल जाता कि कंपनी का इरादा क्या है। जैसा कि हमने पहले ही बताया कि ये कंपनी ने ये लोन जो लिया था वो किसानों को एडवांस में पैसा देने के लिए लिया था और ये सारी एग्रो इंडस्ट्री की कंपनियां करती है। एग्रो बेस्ड कंपनियां किसानों को फसल खरीदने के लिए उन्हें एडवांस में पैसा देती है, ताकि जब किसान फसल उगा लें, उनका फसल तैयार हो जाए, तो उनकी प्रायोरिटी में रहे कि वो इसी कंपनी को अपनी फसल बेचेंगे। और इसके लिए कंपनियां किसानों से संपर्क करती है और बताती है कि आप फसल बोने वाले हैं तो धान की फसल बो रहे हैं तो धान की फसल के लिए जो पैसा खर्च होगा उसमें से कुछ पैसा पहले हम एडवांस में आपको देते हैं। और ये जो प्रोसेस है कंपनी और किसानों के बीच का, ये जो संबंध है, इससे किसानों को भी फायदा मिलता है। उन्हें खेती के लिए एडवांस में पैसा मिल जाता है और उस पैसे का उपयोग वो खेती में करते हैं, जिससे उन्हें बैंक में बैंक के चक्कर लगाने से या फिर आसपास के महाजनों से सूद पर पैसा लेने से वो बच जाते हैं। लेकिन REI agro limited ने इसका भरपूर फायदा उठाया, इस पूरे प्रोसेस का फायदा उठाया। उसने बैंक से बोला कि किसानों को एडवांस पैसा देने के लिए बैंक से लोन चाहिए, लेकिन मामला कुछ और था। मामला यह था कि इस कंपनी ने पहले से ही एडवांस में फसल खरीद ली थी और उसके बाद बैंक को बरगला रहा था। बैंक को वो जो दस्तावेज दे रहा था वो गलत था, वो सूचनाएं गलत थी। इसी पूरे दस्तावेज की जांच करने के बाद इसको पता लगाया। इस बात की जानकारी उसे मिली कि अगर बैंक थोड़े बहुत मेहनत कर लेती, अगर बैंक के अधिकारी वहां जाके ये भी पता कर लेते कि आखिरकार जिन किसानों को पैसा देने के लिए बैंक को हम पैसा दे रहे हैं उन किसानों तक ये पैसा पहुंच रहा है या नहीं, लेकिन बैंक ने कुछ भी नहीं किया। न तो वहां जाकर, उस क्षेत्र में जाकर जिन क्षेत्र के किसानों की बात की गई थी, जहां से धान की फसल खरीदनी थी, उन क्षेत्र में जाके पता लगाया और न ही उसके दस्तावेजों की गहराई से जांच की और लोन दे दिया। अब ऐसे लोन में इस बात का तो पता चलता है कि कंपनी का इरादा ही नहीं था कि लोन वापस किया जाए। अगर कंपनी के पास इस बात का इंटेंशन उसका होता कि हम ये जो पैसा ले रहे हैं वो किसी न किसी तरह से हमें वापस करना है, तो इस तरह से फर्जीवाड़ा नहीं करता। और ये पूरा मामला जो है वो 2011 का है। ये पूरा मामला 2011 से 13 के दौरान ऐसे ही चलता रहा। 3 सालों तक लोन का पैसा वो लेके बैठा रहा, उसका सूद बढ़ता गया और कंपनी के ऊपर ये जो लोन का पैसा था और उस पर जो ब्याज लगने वाले थे उसका करीब 1100 करोड़ रुपए का बकाया हो गया। और जब 2014 में सरकार भी बदल गई थी, कंपनी को भी लगने लगा और बैंक को भी लगने लगा, तो उसके बाद दोनों के बीच लगभग एक साठगांठ हो गई और उसने बोल दिया कि अब ये पैसा लौटाया नहीं जा सकता, मेरे पास इतना पैसा नहीं है। बैंक ने भी उसको NPA घोषित कर दिया। NPA यानी बैंक का Non-performing assets, जिसे सामान्य भाषा में आप कह सकते हैं कि बैंक ने मान लिया कि ये पैसा अब निकलने वाला नहीं है, इसे डूबा हुआ पैसा मान लें। इसके बाद से इस पूरे मामले की जांच शुरू हुई 2014 के बाद, जब इसे NPA घोषित कर दिया गया और धीरे धीरे इस घोटाले के राज खुलने लगे। हालांकि ACB ने अभी प्राथमिक तौर पर ही जांच की है और इस कंपनी से जुड़े कुछ जगहों पर छापेमारी की, कुछ लोगों का नाम आया, कंपनी का नाम आया, कंपनी के कुछ अधिकारियों के साथ साथ बैंक के कुछ अधिकारियों का नाम आया है। लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि इसमें अभी कई लोगों का नाम आना बाकी है। 1100 करोड़ रुपए के इस घोटाले में अभी कई महारथी नपने बाकी हैं। जिस समय यह पूरा घोटाला हुआ उस समय केंद्र में UPA की सरकार थी और मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री हुआ करते थे, जिन्हें आर्थिक सुधार का पुरोधा कहा जाता है। तो आर्थिक सुधार के इस तथाकथित पुरोधा मनमोहन सिंह की सरकार के समय ये पूरा घोटाला हुआ। 1100 करोड़ रुपया का नुकसान हुआ बैंक को, लेकिन सरकार को इसकी एक छोटी सी भनक तक नहीं लगी। आज राहुल गांधी उसी बैंकिंग सेक्टर के दिवालियेपन की बात करते नजर आते हैं। कहते हैं कि बैंक सेक्टर खराब खत्म हो रहा है, बैंकों के पास पैसा नहीं है, लोगों का पैसा उसमें डूबता नजर आ रहा है।
वो मेहुल चौकसी की बात करते हैं, नीरव मोदी की बात करते हैं, यहाँ तक कि विजय माल्या की बात करते हैं, सबको भागने की बात करते हैं। लेकिन ये घोटाले किस दौरान हुए, इस बात का जिक्र करने से ये लोग कतराते हैं। घोटाला होना और उसका उजागर होना दोनों ही अलग अलग बातें हैं। कांग्रेस नेता घोटाला उजागर होने की बात को लेकर तो काफ़ी गंभीर हो जाते हैं, बड़े बड़े आरोप लगाते हैं कि ये सरकार ऐसी है जिसने पूरी अर्थव्यवस्था को चौपट कर दिया। लेकिन जैसे ही पूरे घोटाले के लिए समय की बात आती है कि ये सब घोटाला हुआ कब था, तो इनके नेता हैं जो चुप्पी साध लेते हैं, उस पर कोई चर्चा करते नजर नहीं आते हैं। हाल में महाराष्ट्र और हरियाणा के चुनाव के दौरान भी हर रैलियों में राहुल गांधी यही बात उठाते रहे, अर्थव्यवस्था चौपट हो रही है, लोग परेशान हैं और सरकार कुछ नहीं कर रही है। सरकार अमीरों का पैसा, मतलब गरीबों का पैसा लेकर अमीरों को दे रही है, कुछ उद्योगपतियों को दे रही है। तो इस तरह के आरोप लगाए जाते रहे हैं। अब जाने से पहले एक और खबर पर एक नज़र डाल लेते हैं जो थोड़ी खुशी देने वाली है। और भारतीय अर्थव्यवस्था की बात हो रही है तो अर्थव्यवस्था की से जुड़ी हुई एक और खबर पर चर्चा करते हुए इस प्रोग्राम को ख़त्म करेंगे। और वो खबर है फॉरेक्स रिजर्व, मतलब भारत का विदेशी मुद्रा भंडार। विदेशी मुद्रा भंडार जो है भारत का धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। अक्टूबर में भारत का विदेशी मुद्रा भंडार बढ़कर 440 अरब डॉलर तक पहुंच गया है और जून के अंतिम सप्ताह में लगभग ये 427 अरब डॉलर के बीच था। और कुछ समय इस 2-3 महीने के बीच के कुछ समय को छोड़ दें तो लगातार इसमें बढ़ोतरी होती रही। देश के विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी की यह वजह जो एक बड़ी वजह मानी जाती है वो है कच्चे तेल में लगातार कमी आना, जिस पे हमारा विदेशी मुद्रा सबसे ज़्यादा खर्च होता है। लेकिन इसके साथ साथ एक और बड़ी बात है कि हमारे यहाँ निवेश इस बीच बढ़ा है। FPI यानी फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स में बढ़ोतरी हुई है। पिछले महीने की अगर बात करें तो हमारे यहाँ FPI के माध्यम से 15,000 करोड़ का निवेश हुआ है और ये हमारे अर्थव्यवस्था के लिए एक अच्छी खबर है, जिसे कांग्रेस के नेताओं को भी थोड़ा समझना चाहिए और बोलना चाहिए इसके बारे में कि भारतीय अर्थव्यवस्था अभी इतनी कमज़ोर नहीं हुई है, इतनी खराब स्थिति में नहीं है। विदेशी निवेशकों को अभी भारतीय अर्थव्यवस्था पर भरोसा है और इसलिए यहाँ पर निवेश करने के लिए आतुर हैं। तो इसी तरह की खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए बने रहिए opinion post इंटरनेट TV के साथ और देखते रहिए हमारे प्रोग्राम, ताकि हम आपके लिए ऐसी ही खबरें लाते रहें। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।